आज हम शेयर करने वाले हैं हरी मिर्च का तीखा चटपटा और टेस्टी सा अचार। हरी मिर्च का अचार सीज़न के किसी भी टाइम आप बना सकते हैं, किसी भी मंथ में डाल सकते हैं। ये अचार एक ऐसा अचार है जिसे हर कोई पसंद करता है, हर मील के साथ ये जाता है। आप दाल चावल के साथ भी खाएंगे तो भी टेस्टी लगता है, या फिर छोले पूरी नान भटूरे के साथ भी आप इसे सर्व करेंगे ना तो भी टेस्टी लगेगा। ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही ईजी रेसिपी है। दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में। हरी मिर्च का अचार डालने के लिए हमने यहाँ पर 250 ग्राम हरी मिर्च ले ली है। यहाँ पर हमने थोड़ी कम तीखी वाली हरी मिर्च ली है। आप पतली वाली हरी मिर्च से भी ये अचार बना सकते हैं। तो ये हरी मिर्च हमने वॉश करके सुखा ली है। फ़ैन की हवा में सुखा ले या फिर टिश्यू पेपर से इसे पोंछ सकते हैं। और यहाँ पर कुछ नींबू का इस्तेमाल करेंगे हम, नींबू के रस का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने नींबू को भी वॉश करके सुखा लिया है। तो 250 ग्राम हरी मिर्च के अकॉर्डिंग 2 से 3 बड़े नींबू का रस हमें लग जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, हरी मिर्च के डंठल रिमूव कर लेंगे। जो इनका हेड क्राउन पार्ट है ना, ये अलग कर लेंगे। इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है, जब भी आप हरी मिर्च का अचार बनाते हैं इसका डंठल ज़रूर रिमूव करें। अगर ये आपने अचार के अंदर छोड़ दिया तो इससे सड़न पैदा हो सकती है अचार के अंदर और अचार आपका जल्दी ख़राब हो जाएगा, ज़्यादा दिन टिकेगा नहीं। और दूसरी इम्पॉर्टेंट बात, जब भी आप हरी मिर्च का अचार बना रहे हो तो गहरे हरे रंग की हरी मिर्च चुनें ताकि अचार आपका ज़्यादा दिन टिके। अब हरी मिर्च के हम इस तरीके से छोटे टुकड़े कट कर लेंगे। हम अचार बनाएंगे आज छोटे टुकड़ों से। आप चाहे तो इन्हें लंबा लंबा स्लिट करके भी बना सकते हैं या फिर स्टफिंग करके भी। स्टफिंग वाली हरी मिर्च का अचार हमारे चैनल पे ऑलरेडी है, आप देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, हरी मिर्च को एक बोल में शिफ्ट कर लेंगे। आप इनका साइज़ देख सकते हैं। जब भी आप खाना खाएंगे एक बाइट के साथ आप एक टुकड़ा उठाकर आराम से खा सकते हैं, इजी रहता है। अब अचार में लगने वाले मसाले देख लेते हैं। 2 बड़े चम्मच 2 टेबल स्पून सौंफ ले लेंगे, ये बड़ी वाली सौंफ है। आधी छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच मेथी दाना, आधी छोटी चम्मच अजवाइन। बस इतने मसाले जाएंगे। अब हम इन्हें भून लेंगे, हल्की आंच पर भूनेंगे जब तक कि इनमें से अच्छे से खुशबू ना आने लग जाए और हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए। जब भी आप अचार डाल रहे हो मसालों को हल्का सा रोस्ट कर लीजिए 1 से 2 मिनट के लिए। आपके मसालों में एक अच्छा सा सौंधापन आ जाएगा और अचार भी टेस्टी बनेगा। हमारे मसालों से अच्छी सी खुशबू आने लग गई है। हमने गैस की आंच को बंद कर दिया है। अब चूँकि पैन गरम है, मसाले गरम है, हम इसमें 2 बड़े चम्मच बारीक वाली राई ऐड कर लेंगे। जो बारीक mustard seeds आते हैं ना, वो ऐड करने हैं। इन्हें बस सेकना है, भूनना नहीं है। और इन्हें ऐड कर देने से हमारा अचार थोड़ा सा खट्टा बनेगा और टेस्टी बनेगा। मसालों को ठंडा करके हम दरदरा पीस लेंगे। इन मसालों को शिफ्ट कर लेंगे मिक्सी के एक छोटे ग्राइंडर जार में। इन्हें ठंडा होने देंगे।
तो चलिए इसी पैन में हम तेल गरम कर लेते हैं। सरसों का तेल अचार में इस्तेमाल किया जाता है। चार बड़े चम्मच सरसों का तेल हम गरम करेंगे धुआं उठने तक। उसके बाद गैस की आंच को बंद करेंगे, तेल ठंडा करेंगे एंड then इस्तेमाल करेंगे। यदि अचार में आप कच्चा तेल इस्तेमाल करते हैं तो अचार को धूप दिखाइए, धूप में मैच्योर कर लीजिए, उसके बाद खाइए। अब हम इस मसाले में आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। उसके बाद हम इसे पीसेंगे। साथ ही साथ एक अट्ठाई चम्मच या फिर चार से पाँच पिंच हींग ऐड कर लेंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा हमारे अचार में। अब इन मसालों को हम पीस लेंगे। मसाले हमारे पिस चुके हैं, इन्हें हमने थोड़ा दरदरा पीसा है। साथ ही साथ इसमें आधा छोटा चम्मच कलौंजी ऐड करेंगे। इन्हें मंगरेल भी बोलते हैं और इंग्लिश में Nigella seeds बोलते हैं। इन्हें हमने साबुत ही रखा है। अब इन मसालों को एक बोल में शिफ्ट करेंगे। हरी मिर्च के अंदर हम डेढ़ बड़े चम्मच नमक ऐड कर लेंगे या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। अचार वाले मसाले ऐड कर लेंगे जो अभी हमने बनाकर तैयार किए हैं। और अब बारी आती है इसमें कुछ खट्टा ऐड करने की या फिर प्रिजर्वेटिव ऐड करने की। तो यहाँ पर हम नींबू का रस ऐड करेंगे आज। हरी मिर्च के अचार के अंदर नींबू का रस ऐड करने के तीन से चार बड़े फ़ायदे हैं। नींबू का रस नेचुरल प्रिजर्वेटिव का काम करता है। ये हरी मिर्च के अचार को ख़राब होने से बचाएगा, लंबे समय तक सुरक्षित रखेगा, हरी मिर्च के तीखेपन को कम करेगा, जो तीखा सा फ्लेवर होता है ना उसे कम कर देता है। और चौथी इंपॉर्टेंट बात, नींबू का रस मिला देने से आपके अचार में एक टैंगी सा फ्लेवर आएगा, खट्टा सा फ्लेवर जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर हमने तीन बड़े नींबू का रस ऐड कर लिया है और अब हम तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड कर लेंगे। तेल हमारा ठंडा हो चुका है, उसके बाद ही हम ऐड करेंगे। और अगर आपके पास नींबू का रस नहीं है या नींबू नहीं है तो आप इसमें सिरका भी ऐड कर सकते हैं, जिसे हम विनेगर बोलते हैं। सिरका कोई भी चलेगा, सफ़ेद सिरका या फिर कोई भी एप्पल साइडर विनेगर या फिर गन्ने का सिरका कोई भी ऐड कर सकते हैं। या अचार को प्रिजर्व करेगा लंबे समय तक, ख़राब नहीं होने देगा और एक खट्टा सा फ्लेवर भी लाएगा। और अगर ये दोनों चीज़ें नहीं हैं तो आप पिसी हुई आम की खटाई ऐड कर सकते हैं, सूखी आम की खटाई। अब हम अचार को स्टोर कैसे करेंगे ये भी देख लेते हैं। एक कांच का जार ले लीजिए, कांच के जार में अचार स्टोर कीजिए, जल्दी ख़राब नहीं होगा और आपकी सेहत के लिए भी अच्छा रहेगा। कांच का जार अच्छे से गर्म पानी में वॉश कीजिए, सुखा लीजिए, उसके बाद इसमें अचार स्टोर कीजिए। और अचार को अगर आपके घर में धूप आती है तो अचार को धूप दिखाइए। तेल इतना भरिए कि अचार आपका तेल में डूबा रहे, एक सतह तेल की ऊपर होनी चाहिए अचार के ऊपर। इससे आपका अचार जल्दी ख़राब नहीं होगा, लंबे समय तक सुरक्षित रहेगा। और अगर आप धूप दिखाते हैं तो और अच्छी बात है। बाई चांस धूप नहीं आती है आपके घरों में तो आप इसे घर पे ही अंदर रूम टेम्परेचर पे रखिए, ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये इजी सी टेस्टी बिना धूप के मिर्च के अचार की रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.